हेलो फ्रेंड्स, अगर मीठा खाने का मन हो तो मेरे इस रेसिपी से सूजी का हलवा बनाकर ट्राई करिएगा। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है ये फ्रेंड्स, वीडियो पर एंड तक बने रहिएगा। आइए बनाना शुरू करते हैं सूजी की हलवे की रेसिपी। तो अब यहाँ पर एक पैन ले लेते हैं, उसे थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। इसमें अब मैं ऐड कर दूंगी दो से तीन चम्मच जितना देसी घी। घी को अब हम थोड़ी देर के लिए गर्म होने देते हैं। घी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें ऐड कर देंगे kaju, जिसके मैंने दो टुकड़े कर लिए हैं। थोड़ी देर के लिए इसे सौते कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी badam। badam को भी हमें थोड़ी देर के लिए सौते कर लेना है घी में। गैस की फ्लेम को लो रखकर ही हमें इसे सौते करना है, वरना इसका कलर थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। अब ये अच्छे से सौते हो चुके हैं। अब मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में। अब इसमें ऐड कर दूंगी आधा कप जितनी kismis। kismis को भी हमें थोड़ी देर के लिए सौते कर लेना है घी में। इसका भी हमें ज़्यादा कलर चेंज नहीं होने देना है। ये भी एकदम रेडी हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो अब यहाँ पर मैंने एक कप भर के सूजी ली है। इसे इस बाकी बचे हुए घी में थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। तो गैस की फ्लेम को फ्रेंड्स लो रखते हुए ही हम इसे भूनेंगे अच्छे से पाँच से सात मिनट तक, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप, सूजी हमारी अच्छे से भून चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा होने देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अब मैंने कढ़ाई ले ली है, उसमें ऐड कर देंगे दो कप जितना पानी, यानी कि एक गिलास पानी है। पानी को हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे, अच्छा सा इसमें एक बॉयल आने देंगे। तो पानी में एक अच्छा सा बॉयल आ चुका है। इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से kesar के धागे और अब इसमें ऐड कर देंगे आधा कप जितनी चीनी। चीनी की मात्रा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सबको मिला लेंगे और चीनी को हम पिघल जाने देंगे। तो फ्रेंड्स चीनी अच्छे से पिघल चुकी है और पानी भी अच्छा सा बॉईल हो चुका है। अब इसी स्टेज पर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे सूजी को। गैस की फ्लेम को स्लो ही रखेंगे और इन सबको मिला लेंगे अच्छे से। मिलाते समय ध्यान रखेंगे कि इसमें लम्स ना रह जाए, अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप जितना देसी घी और देसी घी में इसे हम थोड़ी देर के लिए भूनने देंगे। अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे भून लेंगे। जब हलवा अच्छे से भून जाएगा तब इसमें से घी अपने आप ही रिलीज़ होने लगेगा, इसलिए थोड़ी देर के लिए स्पैचुला से चलाते हुए इसे हम भून लेंगे।
तो हलवा हमारा अच्छे से भून चुका है और इसमें से घी भी रिलीज़ होने लगा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स जो हमने रेडी करके रखे थे, इसे भी हम इसमें मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, सूजी का हलवा बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे इस सूजी की हलवे की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स, आप मेरी वीडियो पर पहली बार आए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में रहे बेल आइकन पर क्लिक करने के बाद ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। तो बहुत जल्द मिलेंगे फ्रेंड्स एक नए रेसिपी वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी को bye bye and take care. और मेरे इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी व्यूवर्स का धन्यवाद। तो सूजी की इस मज़ेदार वीडियो की रेसिपी को ट्राई करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा फ्रेंड्स। तो मिलेंगे बहुत जल्द, बाय।